अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं हिना और आज हम बनाएंगे muffins. Chocolate chip muffins मैं आपको बता चुकी हूं और आज मैं आपको बताऊंगी कि सिंपल से इंग्रेडिएंट्स के साथ घर में पड़े हुए किसी भी फ्लेवर के जैम से हम जैम मफ़िन कैसे बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए कुछ सिंपल से इंग्रेडिएंट्स, जिसमें है वन एंड हाफ़ कप मैदा, साथ ही हमें चाहिए one and half cup sugar. मैदा में हम ऐड करेंगे one and half teaspoon baking powder और दो अदद अंडे हैं हमारे पास, वन बाय फोर कप है हमारे पास दूध का। और अंडे तोड़ के किसी बाउल में या तो हम विस्कर से या बीटर से अच्छे खूब फ्लफ़ी वाले बीट कर लेंगे तकरीबन एक मिनट के लिए। और इसमें हम ऐड कर देंगे शुगर और इसको फिर अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि ये सारा बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर बन जाए। अब हमारे पास है ऑयल। ऑयल तकरीबन थ्री बाई फोर कप है, वो हम इसमें ऐड कर देंगे और उसको मिक्स कर लेंगे। ऑयल ऐड करने के बाद हमने बहुत ज़्यादा विस्कर से इसको बीट नहीं करना। अगर आप बीटर से भी कर रहे हैं तो भी हम ऑयल डाल के बहुत ज़्यादा बीट नहीं करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन बाई फोर कप दूध का। अगर आप बलाई समेत दूध मिक्स करना चाहते हैं तो उससे ये होगा कि थोड़ा ज़्यादा अच्छा क्रीमी टेक्सचर आ जाएगा। मैदा में हमने बेकिंग पाउडर मिक्स किया हुआ है और वो पूरे का पूरा मैदा हम इसमें ऐड करके फिर हम इसको स्पैचुला के साथ मिक्स करेंगे। आहिस्ता आहिस्ता जेंटली हम इसको फोल्ड करते जाएंगे और पूरा बैटर हमारा मिक्स हो जाएगा। अब जी अब इसमें खुशबू के लिए हम थोड़ा सा ऐड करेंगे एसेंस। आप वनीला एसेंस भी यूज़ कर सकते हैं, चॉकलेट, बटर, जो एसेंस आपके पास अवेलेबल है वो आप इसमें थ्री टू फोर ड्रॉप्स वो ऐड करेंगे और इसको मिक्स करेंगे। अब हमारे पास है two to three tablespoon jam. आप किसी भी फ्लेवर का ऐड कर सकते हैं और उसको बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करना, बस एक से दो दफ़ा हम क्या करेंगे ऐसे मिक्स करेंगे और कहीं-कहीं इसके बीच में चंक्स आने चाहिए, वो अच्छे लगते हैं। अब ये सिलिकॉन मोल्ड है मेरे पास, इसमें हमने बैटर ऐड किया और इसको 200 डिग्री सेल्सियस पर 25 टू 30 मिनट्स के लिए हम बेक करेंगे। और अब फ्लफ़ी से muffins खा के देखते हैं।
Nom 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 मज़े का।
muffins का असल मकसद यही होता है कि जब हम इसको थोड़ा तोड़ के देखें ना, तो इसमें जिस भी चीज़ की हमने फिलिंग की है, चाहे जैम है, चाहे चॉकलेट चिप है, चाहे फ्रूट है, उसका एक अच्छा मज़े का चंकी सा टेक्सचर बीच में आना चाहिए, वही खाने में मज़े का लगता है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, नए आने वाले चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।